वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल यहां हम डिसकस करेंगे 12 स्केर फिट हाउस प्लांट के वारे में जो की हमारे प्लॉट का साइज है 30 फिट बाई 40 फिट यहां एक ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर हाउस के अपना जो हाउस है उसके तीनों तरफ साइड में और जो पीछे जो है कोई प्रापरिटी लाइन या मतलब की दूसरों के माकान बने हुए हैं तब भी हमारे हाउस में वेंटलेशन की कोई प्रावलम नहीं होगी क्य कि हमने उस हिजाब से भी इसे डिजाइन किया हुआ है तो सबसे पहले जब आपकी हाउस में एंट्री होती है तो यहां पर डोर डी थी जो प्रोवाइट किया गया है इसके बाद यहां पर आपका ड्राइंग रो मिल जाता है इसका जो साइज है 15 फिट 6 इंजवाई 11 यहां आपकी डेन्ट तेवल रखी जाए इसके बाद इसी सी लगा लगा आपका किचिन वेल जाता है किचिन का साइज है 15 फिट 6 इंजवाई 8 फिट यहां आपके जो है फ्रीज की पोजीसन हो गए ही यह आपका गैस हो गया और यह वास बैसिन हो गया किचिन के वेंटिले में आपको जो wall दिखा रही है इसकी जो height आपकी रखी गई है वो 5 feet है इसके बाद यहां से आप exit होंगे तो यहां पर door d1 की साहता से आप master bedroom में चले जाएंगे इसका size है 13 feet by 13 feet यहां पर जो है आपकी अलमारों की position हो गई यह आपकी tracing table होगे यह आपकी bed और television की position हो जाती है इस bedroom के लिए ventilation के लिए हमने window w1 provide की गई है जो हमारे washing area में open होती है इस bedroom के separate huge के लिए हमने जो है toilet provide किये गया है इसका जो size आपको मिल रहा है 8 feet by 5 feet यहां पर toilet के ventilation के लिए ventilator भी provide किया गया है यह आपका OTS है 2 feet by 2 feet का यह आपकी trap की position हो जाती है इसके बाद यहां से आप exit होंगे तो यह common toilet मिल जाती है आपको तो इसका size 8 feet by 5 feet रखा गया है और यहां ventilator भी provide किया गया है इसके बाद यहां से exit होंगे door d1 की साहता से आप bedroom number 2 पर entry कर जाएंगे इसका जो size है 13 feet by 14 feet 6 inch रखा गया है यहां आपके बैट और अल्मारों के position हो जाती है इस bedroom में जो है टेली विजन यहां provide करेंगे आप इसके बाद यहां window w1 provide की गए है अगर आप चाहें तो side में जो है proper जगा है यहां पर तो computer table जो यहां provide करेंगे और यहां आपकी chair की position हो जाती है इसके बाद यहां से exit होंगे तो आपको जो है dining room से ही छत पर चले जाएंगे first floor पर जाना है तो यहीं से आप steer provide की गई है यहां से आप जो है first floor पर चले जाएंगे अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे है तो please मेरे channel को subscribe जरूर करें मेरे वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद thanks for watching